तो दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं ऐसे पांच पॉइंट्स जिससे आप अपने चैनल को Search में ला सकते हो, क्योंकि काफी कमेंट्स मेरे पास आए थे कि भाई हम अपने चैनल को Search में कैसे लाएं, भाई काफी टाइम हो गया, इतनी सारी वीडियोस डाल दी हमने और हमारा चैनल अब तक Search में नहीं आया। तो भाई मैं आपको इस वीडियो में मैं आपको ऐसे पांच पॉइंट्स बताने वाला हूं जो आपका चैनल Search में आने लगेगा। आप समझ लीजिए पॉइंट्स जो मैं आपको बताने वाला हूँ, ये पांच पॉइंट्स मैं कहता हूं आपका चैनल Search में आने से कोई नहीं रोक सकता। तो सबसे पहला पॉइंट मेरा ये है, आपको सेम नाम से अपना चैनल क्रिएट नहीं करना है। अगर आप पहले आप एक बार देख लो, उस नाम से फिल्टर लगा करके देख लो कि भाई चैनल क्रिएट तो नहीं हुआ है इस नाम से, इस नाम का कोई पहले से चैनल फिल्टर लगा करके आप चेक कर सकते हो कि भाई इस नाम से कोई चैनल पहले तो नहीं क्रिएट किया हुआ है। तो इस वजह से आपको जब आप नाम रखते हो तो भाई एक बार यूट्यूब पर Search कर लिया करो कि आपके जैसा सेम नाम किसी और ने तो यूज नहीं किया हुआ है, क्योंकि आपको सेम नाम यूज नहीं करना। पहला पॉइंट तो मेरा ये है। अब दूसरा पॉइंट आप सुन लीजिए क्या है, वो भी ये है, वो ये है कि आपको जब आप अपना चैनल क्रिएट करते हो और उसका नाम रख लेते हो तो भाई कोई भी नाम इतना बड़ा ना रखना कि भाई जो लोगों को Search करने में दिक्कत आए। आपको एक कैची नाम रखना है, बहुत अट्रैक्टिव सा एक छोटा सा नाम रखना है। जैसा आप मेरे ही चैनल देख लो, wow tech. अगर आप मेरे चैनल को यूट्यूब पर Search करोगे भाई wow tech एकदम तुरंत फर्स्ट नंबर पर आता है, क्योंकि एक छोटा सा नाम है, एक अट्रैक्टिव नाम है। तो आपको भी इसी तरह का नाम रखना है, क्योंकि मैं देखता हूँ बहुत सारे चैनल्स के बड़े बड़े नाम होते हैं और वो Search जब उनको करते हैं तो नहीं मिलता, फिल्टर में जाकर के चेक करना पड़ता है। ठीक है, तो दूसरा पॉइंट मेरा ये है कि आपको बड़ा नाम रख, नहीं रखना, और पहला पॉइंट ये है मेरा कि आपको सेम नाम का चैनल नहीं क्रिएट करना। अब, अब आप थर्ड पॉइंट सुन लीजिए, वो क्या है, वो बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, उसको अगर आप फॉलो करोगे तो भाई आप डेफिनेटली आपका चैनल Search में आएगा। वो ये है कि आपको दस लोगों को कॉन्टेक्ट करना है जो आपके अपने हो और आपकी बात मानते हो। तो आपको उनको बोलना है कि भाई ये मेरा चैनल है और इसको आप यूट्यूब पर Search करो, चाहे फिल्टर लगा के Search करो, कैसे भी करो। आपको अलग-अलग लोकेशन में ऐसे दस लोग जो आपको देख लेने हैं, ठीक है, उनको आपको बोलना है कि भाई ये मेरे चैनल का नाम है और यूट्यूब पर इसको Search करना, चाहे फिल्टर लगा के Search करो या कैसे भी करो। जब दस लोग अलग-अलग लोकेशन से आपका चैनल Search करेंगे तो डेफिनेटली आपका चैनल रन करेगा, डेफिनेटली आपका चैनल रैंक करेगा और Search में आने लगेगा। क्योंकि जब आप एक दो वीडियो डालते हो चैनल पे तो भाई आपका चैनल बिल्कुल भी Search में नहीं आता। तो ये ट्रिक से आप अपने चैनल को Search में ला सकते हो। अभी मैं चलता हूँ चौथे पॉइंट्स की ओर, वो भी सुन लीजिए वो क्या है। आप जब एक से लेकर दस वीडियो आप उसके अंदर अपलोड कर दोगे, हर वीडियो के अंदर, हर वीडियो के टाइटल के अंदर आपको अपने चैनल का नाम लिखना है, क्योंकि यूट्यूब का जो एल्गोरिथम है वो यही समझता है कि भाई लोग टाइटल में क्या लिख रहे हैं। क्योंकि आजकल सबसे ज्यादा जो कीवर्ड्स रैंक कर रहे हैं ना भाई, वो टाइटल के रैंक करते हैं। जब आप टाइटल में लिखोगे ना भाई, वो Search में जरूर आएगा। टैग्स वगैरह में करता है, हंड्रेड परसेंट में से थर्टी परसेंट टैग्स में से वो रिसर्च करता है। आपके जो वहाँ पे आप टाइटल, वो जो आप टैग्स लगाते हो, कीवर्ड रिसर्च जो आप करके वहाँ पर जो भी टैग्स वगैरह यूज़ करते हो, आप वहाँ से हंड्रेड से थर्टी हंड्रेड में से थर्टी परसेंट वहाँ से वो Search में लाता है, लेकिन हंड्रेड में से हंड्रेड परसेंट आपका जो टाइटल होता है उसको Search किया जाता है। तो इसलिए मैं ये बहुत चौथा पॉइंट जो है मेरा बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको एक से लेकर दस वीडियो जब आप डाल दो कि उसके अंदर हर वीडियो के टाइटल में आपको अपने चैनल का नाम लिखना है टाइटल के अंदर, तभी आपका चैनल रैंक करेगा। भाई ये मेरा लाइव प्रूफ है, ये मैंने खुद किया हुआ है भाई, इस वजह से मैं आपको बोल रहा हूँ आपको 10 वीडियो के अंदर अपने चैनल का नाम लिख देना है टाइटल के अंदर। जब आप उन लोगों से Search करवाओगे ना अपना चैनल, मैं कह रहा हूं डेफिनेटली आपका चैनल रैंक करेगा। अभी बढ़ते हैं पांचवें पॉइंट की ओर जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। तो जान लीजिए पांचवा पॉइंट क्या है। आपको किसी का रीयूज कंटेंट नहीं यूज करना है जो ऑलरेडी यूट्यूब पर पड़ा हो या ऑलरेडी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर पड़ा हो, तो आपको उसको यूज नहीं करना है। आपको अपनी वीडियो बनानी है, अपना टाइटल बनाना है, अपना यूनिक टाइटल बनाना है आपको, तभी आपकी वीडियो यूनिक कंटेंट में जाएंगी। अगर आप सेम कंटेंट यूट्यूब से उठा करके कॉपी पेस्ट कर देते हो, जो आप उसमें टाइटल लिखते हो, तो भाई टाइटल में जब आप वो टाइटल कोई Search करेगा तो भाई उसकी वीडियो शो करेंगी वहाँ पे, आपकी वीडियो नहीं शो करेंगी, क्योंकि आपने उसकी रीयूज कंटेंट किया है, क्योंकि वो ऑलरेडी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर पड़ा है, ऑलरेडी यूट्यूब पर पड़ा है, तो आपने उसको यूज़ किया है अपनी वीडियो के अंदर, जिससे आपको मोनेटाइजेशन पर भी असर पड़ सकता है। असर पड़ सकता नहीं भाई, असर पड़ आपके चैनल को जब आप रिव्यू में भेजते तो भाई वहां से आपको no, we are not accepting your channel for monetization. जब आपका क्राइटेरिया पूरा हो जाता है ना, जब आप उसको रिव्यू पे भेजते हैं तो आपको वहां से ये जवाब मिलता है। तो आपको रीयूज कंटेंट नहीं यूज़ करना है जो ऑलरेडी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर पड़ा है। तो मैं दोस्तों आशा करता हूँ आपको, मुझे बताओ आपको ये पॉइंट्स कैसे लगे, और ये आप अप्लाई करके देखना जो मैंने आपको पॉइंट्स बताए हैं। भाई अगर वीडियो अच्छी लगी, ये पॉइंट्स अच्छे लगे हैं, तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक और इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। Thank you.